हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to send WhatsApp message to Facebook leads for financial and banking sector. तो मान लीजिए आपकी भी एक फाइनेंस कंपनी है और आप फेसबुक पे एक लीड एड रन करते हैं। अब उसमें आपको रोज हजारों लीड्स मिल रही हैं। अब आप चाहते हैं कि जब भी आपको कोई नई लीड मिले तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को एक व्हाट्सएप मैसेज चला जाए। अब इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट कर देंगे Pabbly Connect की मदद से Facebook Lead Ads और इंटरैक्ट को कनेक्ट करके। इंटरैक्ट एक व्हाट्सएप एपीआई है जिसकी मदद से आप अपने लीड्स को एक व्हाट्सएप मैसेज भेज सकते हैं। तो इसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी Facebook Lead Ads और हमारी एक्शन एप्लीकेशन होगी इंटरैक्ट। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं Facebook Lead Ads और इंटरैक्ट को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे।
तो चलिए बनाते हैं कैसा ऑटोमेशन Facebook Lead Ads और इंटरैक्ट के बीच में कि जैसे फेसबुक लीड से आपको कोई नई लीड मिलती है तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को आप एक व्हाट्सअप मैसेज भेज सकते हैं इंटरैक्ट की मदद से, जो कि एक व्हाट्सअप एपीआई है। इस पूरी प्रोसेस को हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Facebook Lead Ads और इंटरैक्ट के बीच में कनेक्शन बना के। चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं यह Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जो आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट एंड इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही हमारे सामने अब ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। इसके बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट वर्कफ्लो पे, और एक नया वर्कफ्लो हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे क्रिएट वर्कफ्लो पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहाँ आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूँ send WhatsApp message to Facebook leads for financial and banking sector. इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं, फिर क्लिक करना आपको क्रिएट पे। क्रिएट पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस, इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए हमको जानना होगा हमारा ऑब्जेक्टिव, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक फेसबुक पेज क्रिएट करा है जिसको मैंने नाम दिया है एबीसी फाइनेंस कंपनी का। आप मान लीजिए कि मैं एक फाइनेंस कंपनी चलाता हूं और मैं उसका एक लीड एड रन करता हूं फेसबुक के पेज पे। अब जैसे ही मेरे को कोई नई लीड उस पर मिलती है तो सेम लीड को मैं एक व्हाट्सअप मैसेज भेजना चाहता हूं कि आपकी क्वेरी हमको रिसीव हो चुकी है और मेरी टीम आपसे जल्द से जल्द कॉन्टेक्ट करेगी। ये तो मेरा मैसेज है, आप चाहें तो कोई और भी मैसेज अपने हिसाब से ड्राफ्ट कर सकते हैं इंटरेक्ट पे जाके। वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि टेम्पलेट कैसे क्रिएट करते हैं, पर अभी जो मेरा पेज है वो है एबीसी फाइनेंस कंपनी। तो Pabbly Connect पे मैं जाऊंगा, चूज करूंगा सबसे पहले अपने ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Facebook Lead Ads.
Facebook Lead Ad से जैसे कोई नई लीड मेरे को मिलती है, मैं चाहता हूं कि ऑटोमेटिकली मेरा वर्कफ्लो ट्रिगर हो और इंटरेक्ट से एक WhatsApp मैसेज चले जाए मेरे कस्टमर या मेरी लीड को। तो जाऊंगा मैं Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपनी एक्शन एप्लीकेशन जिसका नाम है इंटरेक्ट। तो अब आपको समझ आ गया होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। ऑब्जेक्टिव यह है कि Facebook Lead Ads से नई लीड मिलती है तो ट्रिगर इवेंट हमारा होगा न्यू लीड इंस्टेंट। जैसे कोई नई लीड मिले तो इंटरेक्ट से क्या हो, एक्शन इवेंट, मतलब एक व्हाट्सएप टेम्पलेट मैसेज चले जाए हमारी सेम लीड को। तो ये होते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। अब देखिए Facebook Lead Ads और इंटरेक्ट के बीच में तो कोई डायरेक्ट कनेक्शन है नहीं, तो हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का इसलिए। अब सबसे पहले फेसबुक का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से, क्योंकि जो नई लीड हमको यहाँ पे मिल रही है वो Pabbly Connect के पास आनी तो चाहिए, तभी तो हमारा वर्कफ्लो रन करेगा। इसलिए जो फेसबुक का अकाउंट है वो मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो जैसे मैं कनेक्ट पे क्लिक करूंगा, ऐड न्यू कनेक्शन पे जाऊंगा, फिर क्लिक करूंगा connect with Facebook lead ads. तो आप देखेंगे जो हमारा फेसबुक का अकाउंट है वो अपने आप कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मेरा फेसबुक का अकाउंट मैंने ऑलरेडी लॉग इन करके रखा है न्यू टैब पे। आपको भी ये लॉगिन करके रखना है, तभी आपका अकाउंट कनेक्ट हो पाएगा। अब हम जाएंगे Pabbly Connect पे, फिर आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर पेज जिस पर आप लीड एड रन कर रहे हैं। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है वो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, एबीसी फाइनेंस कंपनी। जाऊंगा मैं Pabbly Connect पे, यहाँ पे सर्च करूंगा एबीसी फाइनेंस कंपनी और ये चूज कर लिया मैंने अपना पेज। मैं एक फाइनेंस कंपनी रन करता हूं, इसलिए मैंने फाइनेंस कंपनी के नाम पे एक पेज यहाँ पे बनाया है और इस पे मैंने एक फॉर्म बना के रखा है जिसको मैंने नाम दिया है न्यू लीड फॉर्म। अब जैसे कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करता है, कोई नई लीड हमको मिलती है फेसबुक से, तो वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो इसके बाद आपको क्लिक करना है save and send test request की बटन पे और आप देखेंगे Pabbly Connect यहाँ पे रिस्पॉन्स का वेट करने लग जाएगा। अब जैसे कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करेगा, कोई नई लीड हमको मिलेगी इस पर्टिकुलर पेज से, उसकी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी। पर ये जो लीड एड मैं यहाँ पे रन कर रहा हूँ या रियल टाइम पे मैं रन नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं आपको टेस्ट करके दिखा रहा हूँ। तो इसके लिए हमको एक टेस्ट लीड जनरेट करनी पड़ेगी और वो हम जनरेट करेंगे मेटा टेस्टिंग टूल की मदद से। तो देखिए मेटा फॉर डेवलपर्स मैंने यहाँ पे ओपन करके रखा है, आपको इसकी माई एप्लीकेशंस पे करना है क्लिक, इसके बाद टूल्स पे आपको करना है क्लिक, फिर आपको जाना है lead ads RTO debug tool पे। वापस आपको चूज करना है इसके बाद यहाँ पे वही वाला पेज जिस, जिसकी लीड्स हम कैप्चर करना चाहते हैं। तो देखिए मेरे पेज का नेम था एबीसी फाइनेंस कंपनी। तो जितने भी मैंने यहाँ पे पेजेस क्रिएट करके रखे हैं वो सब आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे, पर जो मेरे पेज का नेम है वो है एबीसी फाइनेंस कंपनी और जो मेरे फॉर्म का नेम है वो है न्यू लीड फॉर्म। तो देखिए ये है लीड एड्स टेस्टिंग टूल और इससे हम जनरेट करेंगे एक टेस्ट लीड। क्लिक करूंगा मैं प्रीव्यू फॉर्म पे और जैसे ये फॉर्म मैं यहाँ पे फिल करूंगा इसकी लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे करता हूँ फिल। तो देखिए यहाँ पे मैंने फॉर्म कर दिया फिल। लीड का फर्स्ट नेम है डेमो, लास्ट नेम है यूजर, ये उनकी मेल आईडी, फोन नंबर है ये। क्लिक करूंगा मैं नेक्स्ट पे, क्लिक करूंगा मैं सबमिट पे और एक टेस्ट लीड मैंने यहाँ पे कर दी है जनरेट। अब इस लीड की डिटेल्स Pabbly Connect ऑटोमेटिकली अपने पास कर लेगा कैप्चर। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे और वेट करते हैं वेबहुक रिस्पॉन्स का।
और देखिए आपके सामने यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स हमको मिल चुका है। तो यह है लीड का फर्स्ट नेम, ये है लीड का लास्ट नेम, ये है लीड की मेल आईडी और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसी कॉन्टैक्ट नंबर पे हम उन्हें एक व्हाट्सअप मैसेज भेजेंगे। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने Facebook Lead Ads को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे फेसबुक पे कोई नई लीड हमको मिलेगी तो इंस्टेंटली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। अब चलते हैं हमारी एक्शन एप्लीकेशन पे और सेम लीड को हम एक व्हाट्सअप मैसेज भेजते हैं। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना ऐड न्यू कनेक्शन पे और इंटरेक्ट का अकाउंट अब आपको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करते ही हमसे यहाँ पे पूछ रहा है सीक्रेट की। तो देखिए सीक्रेट की हमको कहाँ से मिलेगी, इसके लिए आपको इंटरेक्ट के अकाउंट पे जाना है। मेरा इंटरेक्ट का अकाउंट भी ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे। तो लेफ्ट हैंड साइड पे आप एक ऑप्शन देख रहे होंगे कन्वर्जेशन डॉट ए आई का। इसके बाद आपको क्लिक करना है इसकी डेवलपर सेटिंग्स पे। डेवलपर सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको इस सीक्रेट की करनी है कॉपी, जाना है Pabbly Connect पे। Pabbly Connect पे जाने के बाद ये सीक्रेट की आपको यहाँ पे करनी है पेस्ट और जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे इंटरेक्ट का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा अकाउंट यहाँ पे हो चुका है कनेक्ट। इसके बाद हमको प्रोवाइड करनी है ये सारी फील्ड्स। अब अगर आपके पास phone number कंट्री कोड के साथ है तो डायरेक्टली आप यहाँ पे phone number फिल कर दीजिएगा। अब देखिए phone number यहाँ पे किसका फिल करना है हमको, जिसको हम व्हाट्सअप मैसेज भेजना चाहते हैं, मतलब हमारी लीड का व्हाट्सअप नंबर। तो कंट्री कोड और phone number अगर आपके पास अलग-अलग हैं तो आप उसको अलग-अलग टाइप करिएगा, फुल है तो फुल यहाँ पे एक बार में टाइप कर दीजिएगा, पर हम यहाँ पे टाइप करेंगे ही नहीं, यहाँ पे हम यूज करेंगे मैपिंग का। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मैपिंग का मतलब क्या होता है। तो देखिए मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Facebook Lead Ad से, इसी रिस्पॉन्स का यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। अब ये नंबर किसका है, ये हमारी लीड का ही तो नंबर है, तो ये लीड का नंबर ही हम यहाँ पे यूज करेंगे। आप कैसे करेंगे, जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो Facebook Lead Ads जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो हमारे लीड का कॉन्टैक्ट नंबर था वो मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप, वो भी कंट्री कोड के साथ। तो इस तरीके से की जाती है मैपिंग। फिर आता है टेम्पलेट कोड नेम। पर टेम्पलेट कोड नेम जानने से पहले आपको ये समझना होगा कि टेम्पलेट का मतलब क्या होता है। तो देखिए टेम्पलेट का मतलब ये होता है कि मैंने इंटरेक्ट पे पहले से ही कुछ प्री रिटर्न मैसेज टाइप करके रखे हैं, मतलब कुछ पहले से ही मैसेज मैंने टाइप करके रखे हैं जिनको हम कस्टमाइज करके अपने कस्टमर्स या अपनी लीड्स को व्हाट्सअप मैसेज भेज सकते हैं। तो जो टेम्पलेट मैंने बनाई है उसका जो कोड नेम है वो हमको यहाँ पे करना है प्रोवाइड। तो इसके लिए आपको क्लिक करना है इस हाइपर लिंक पे। जैसे आप इस हाइपर लिंक पे क्लिक करेंगे तो इंटरेक्ट पे जितनी भी टेम्पलेट्स मैंने यहाँ पे बनाई है वो सब आपको यहाँ पे दिख रही होंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक टेम्पलेट बनाई है जिसको मैंने नाम दिया है फेसबुक लीड्स का। तो ये है वो टेम्पलेट फेसबुक लीड्स। अगर आपको नई टेम्पलेट बनानी है तो सिंपली आपको क्लिक करना है क्रिएट न्यू टेम्पलेट पे और आप नई टेम्पलेट बहुत आसानी से यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, क्रिएट न्यू टेम्पलेट पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने क्या क्या फील्ड्स आएंगी। तो मैं क्लिक करता हूँ अपनी टेम्पलेट पे। तो देखिए सबसे पहले आपको प्रोवाइड करना अपने टेम्पलेट को एक नेम, देन आपको चूज करनी है अपनी कैटेगरी, चूज करनी है अपनी लैंग्वेज, फिर आपको चूज करना है हेडर। हेडर का मतलब यह होता है कि अगर आप इमेज, डॉक्यूमेंट्स, वीडियोस अपने कस्टमर्स, अपने लीड्स को भेजना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे चूज करना है हेडर। पर अगर आप ये सब नहीं भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ पे चूज करिएगा नन। फिर आती है बॉडी, मतलब बॉडी में आपको वो पूरा मैसेज यहाँ पे टाइप करना है जो आप अपने कस्टमर्स को भेजना चाहते हैं। तो देखिए राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक मैसेज टाइप किया है, dear thank you for reaching out to us, we have received your details, our team will connect with you within 2 hours, regards ABC finance company. अब ये सेम मैसेज मैं अपने लीड को भेजना चाहता हूँ, पर आप यहाँ पे एक चीज नोटिस कर रहे होंगे, यहाँ पे आप एक नंबर देख रहे होंगे, इनको हम कहते हैं वेरिएबल। अभी जो वेरिएबल है ये चेंज होते रहते हैं जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा, और ये इस वेरिएबल में हम प्रोवाइड करेंगे हमारे लीड का नेम। अभी जो टेम्पलेट कोड नेम है ये आपको कहाँ से मिलेगा, तो ऊपर आप एक यूआरएल देख रहे होंगे, इसमें से जो फेसबुक लीड्स अंडरस्कोर एनएल वाला पार्ट है ये है हमारा टेम्पलेट कोड नेम। इसको मैं करूंगा कॉपी, कॉपी करके मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे और यहाँ पे मैं इसको कर दूंगा पेस्ट। अब सेम टेम्पलेट Pabbly Connect अपने पास कर लेगा सिलेक्ट और यही मैसेज हमारे कस्टमर्स को जाएगा। अब मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, फिर आता है लैंग्वेज कोड। अगर आपने टेम्पलेट इंग्लिश में टाइप करिए तो लैंग्वेज कोड रहेगा आपका ई एन। अगर आपने किसी और लैंग्वेज में टाइप करिए तो आपको क्लिक करना है हाइपर लिंक में और कोड कॉपी करके यहाँ पे करना है पेस्ट। फिर आता है हेडर वैल्यू, पर कोई भी हेडर मैंने यहाँ पे सिलेक्ट नहीं किया है तो हेडर वैल्यू पे मैं छोड़ दूंगा ब्लैंक। फिर आता है बॉडी वेरिएबल वैल्यूज। अब जो वेरिएबल मैंने आपको बताए थे ये नंबर वाले, इस वेरिएबल में हमको यहाँ पे करनी है डिटेल्स प्रोवाइड। तो इसके लिए हम यूज करेंगे वापस मैपिंग का, और जो कस्टमर का नेम है, जो लीड का नेम है, वो मैं यहाँ पे कर दूंगा मैप। तो लीड का फर्स्ट नेम क्या था, डेमो, और लीड का लास्ट नेम था यूजर। तो देखिए मैंने यहाँ पे नेम कर दिया प्रोवाइड। अगर आपने और वेरिएबल्स प्रोवाइड करके रखे होते, अगर आपने कुछ और वेरिएबल्स इस मैसेज में लगाए होते तो आपको सिर्फ यहाँ पे कॉमा टाइप करना था और जो वेरिएबल की वैल्यूज थी वो आपको वापस यहाँ पे कर देनी थी मैप। अब देखिए मैपिंग का मतलब क्या होता है। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला था ट्रिगर एप्लीकेशन से, इसका यूज हमने यहाँ पे किया। पर ये मैपिंग इंपॉर्टेंट क्यों होती है? तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये ऑटोमेटिकली न्यू डेटा से हो जाएगा चेंज। इसका मतलब जैसे Facebook Lead Ads से कोई नई लीड आपको मिलेगी तो ऑटोमेटिकली वो जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, जो लीड का नेम है वो यहाँ पे आके हो जाएगा अपडेट, और ऑटोमेटिकली सेम लीड को एक व्हाट्सएप मैसेज चले जाएगा, वो भी बिना किसी मैनुअल वर्क के। क्योंकि ये जो पूरा ऑटोमेशन है केवल आपको एक बार बनाना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect ऑटोमेटिकली कर लेगा। अब हम क्लिक करते हैं save and send test के इसकी बटन पे और आप देखेंगे सेम लीड को एक व्हाट्सएप मैसेज चला जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पांस रिसीव हो चुका है, इसका मतलब सेम पर्सन को एक व्हाट्सएप मैसेज जा चुका है। तो चेक करते हैं हमारे लीड का व्हाट्सएप नंबर, क्या वहाँ पे कोई मैसेज हमको रिसीव हुआ या नहीं। तो चलते हैं हमारे लीड के व्हाट्सएप नंबर पे और देखिए यहाँ पे हमको एक मैसेज आया है, डियर डेमो यूजर। देखिए आप वेरिएबल की वैल्यू ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल हो चुकी है। Thank you for reaching out to us, we have received your details, our team will connect with you within 2 hours, regards ABC finance company.
इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने बनाया Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने ये पूरा ऑटोमेशन कर दिया सेटअप जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। अब जैसे फेसबुक पे आपको कोई नई लीड मिलेगी, ऑटोमेटिकली एक मैसेज चले जाएगा इंटरेक्ट की मदद से आपकी सेम लीड को। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.